हेलो फ्रेंड्स, GST में आया है एक नया सर्कुलर और बहुत ही इम्पोर्टेंट चेंज इस सर्कुलर के अंदर किया गया है, जो अभी तक आप इंटरेस्ट कैलकुलेशन कर रहे थे उस पूरी की पूरी इंटरेस्ट कैलकुलेशन को इस सर्कुलर के अंदर चेंज कर दिया गया है। जी हाँ, इस सर्कुलर के अंदर पूरी आपकी जो अभी तक इंटरेस्ट कैलकुलेशन हम करते जा रहे थे लेट फाइलिंग ऑफ थ्री बी के लिए, उस इंटरेस्ट कैलकुलेशन के अंदर एक बहुत ही मेजर चेंज किया गया है। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए कि क्या वो इम्पोर्टेंट चेंज यहाँ पे किया गया है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो दोस्तों चलते हैं हम अपने सर्कुलर पर। सर्कुलर नंबर 141, इस सर्कुलर में आपको बताया गया है कि पहले जो सर्कुलर आया था सर्कुलर नंबर 136, उसमें क्लैरिफिकेशन दी गई थी कि किस तरीके से आपको अपना इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। लेकिन दोस्तों इस सर्कुलर में दोबारा से उस इंटरेस्ट की जो कैलकुलेशन है उसको चेंज कर दिया गया है। तो वो चेंज क्या किया गया है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। चलिए हम डिले ना करते हुए जो क्लैरिफिकेशन दी गई है उन पर चलते हैं। तो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन इशू की है 24 जून को, नोटिफिकेशन नंबर 51, 51 नंबर नोटिफिकेशन में a lower rate of interest of nil for first 15 days after the due date of filing of form GSTR 3B and 9% thereafter till 24 June is notified. After the specified date, normal rate of interest 18% per annum shall be charged for any further period of delay in furnishing of the return. तो दोस्तों यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चेंज किया गया है वो पूरा का पूरा चेंज इस लाइन के अंदर है। क्या कहती है ये लाइन कि पहले 15 दिन के लिए आपका जो रेट रहेगा वो निल रहेगा। ड्यू डेट से पहले 15 दिन, मान लीजिए मार्च की अगर मैं बात करूं तो 20 अप्रैल के बाद 15 दिन, ड्यू डेट क्या रहेगी मार्च की, 20 अप्रैल। तो 20 अप्रैल से 15 दिन यानी कि 5 मई तक आपका जो इंटरेस्ट है वो निल रहेगा। उसके बाद 9% देयर आफ्टर टिल 24 जून, 24 जून तक, 5 मई के बाद 24 जून तक आपका जो रेट रहेगा वो 9% रहेगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट जो चेंज किया गया है वो आपको समझना है। After the specified date, specified date क्या है हमारी, 24 जून। 24 जून के बाद normal rate of interest that is 18%, 24 जून के बाद 18% लगना है, सभी को ये चीज़ क्लियर है। Shall be charged for any further period of delay in furnishing of return. तो कहने का क्या मतलब है, 24 जून के बाद जितने दिन का आपने डिले किया है केवल और केवल उतने दिनों पे 18% का इंटरेस्ट लगेगा। समझते हैं इसको एग्जाम्पल के साथ, कंफ्यूज नहीं होना है आपको बिल्कुल भी। देखिए ये टेबल यहाँ पे इन्होंने दी है और मार्च महीने की बात की है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चेंज है, ध्यान से आप समझिएगा।
मान लीजिए आप इसे दो मई तक फाइल कर देते हैं, दो मई तक आपका डिले है बारह दिन का, तो कोई भी इंटरेस्ट आपसे नहीं लिया जाएगा। मान लीजिए आप इसे बीस मई को फाइल करते हैं, आपका डिले हो गया तीस दिन का, तो तीस दिन के लिए पहले पंद्रह दिन आपका जो रेट है, वो इंटरेस्ट है वो नील रहेगा, बचे हुए पंद्रह दिन आपको नाइन परसेंट के रेट से इंटरेस्ट देना होगा। ये आपको क्लियर है, क्योंकि जो इन्होंने कहा है कि ड्यू डेट से जो है पहले पंद्रह दिन आपका नील रहेगा और उसके बाद जितना भी डिले होगा आपको नाइन परसेंट के रेट से इंटरेस्ट देना होगा। अगर मान लीजिए आप बीस जून को फाइल कर देते हैं तो इकसठ दिन का डिले हो गया, लेकिन चौबीस जून से पहले पहले कर दी है आपने, तो पहले पंद्रह दिन नील, उसके बाद नाइन परसेंट छियालीस दिनों के लिए आपका इंटरेस्ट लग जाएगा। चौबीस जून को भी अगर आप फाइल कर देते हैं तो पैंसठ दिन का डिले हुआ है, पहले पंद्रह दिन नील और उसके बाद पचास दिन आपको नाइन परसेंट के रेट से इंटरेस्ट देना होगा। अब आ गया हमारे सबसे इम्पोर्टेंट चेंज की बात। तीस जून को मान लीजिए अगर आपने अपनी थ्री बी फाइल करी है तो आपका डिले हो गया है इकहत्तर दिन का। अब इस इकहत्तर दिन पर किस प्रकार से इंटरेस्ट लगेगा उसमें कर दिया गया है बहुत ही बड़ा चेंज। देखिए, पहले पंद्रह दिन वो कह रहे हैं ज़ीरो इंटरेस्ट रहेगा, उसके बाद पचास दिन यानी कि चौबीस जून तक जो दिन है आपका नाइन परसेंट इंटरेस्ट रहेगा। ये देखिए सबसे मेजर चेंज यहाँ पे कर दिया गया है। ये नहीं है कि इकहत्तर दिन का डिले यानी कि चौबीस जून के बाद आपने फाइल की है, तो पहले कह रहे थे कि अगर आप चौबीस जून के बाद फाइल करोगे तो सीधा अठारह परसेंट का इंटरेस्ट आप दोगे और वो आप ओरिजिनल ड्यू डेट से लोगे। तो अब इसमें कर दिया गया है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंज। किस तरह से इंटरेस्ट कैलकुलेशन करी है, इकहत्तर दिन का डिले है, पहले पंद्रह दिन नील, पचा अगले पचास दिन यानी कि चौबीस जून तक जो इंटरेस्ट है वो है नाइन परसेंट और चौबीस जून के बाद बचे छः दिन, उन छः दिनों पर लगेगा अट्ठारह परसेंट। I hope ये कैलकुलेशन आपको समझ में आ गई हो। इकहत्तर दिन का डिले हुआ है जिसमें पहले पंद्रह दिन नील, चौबीस जून तक हमारे बनते हैं पचास दिन, तो उन पचास दिनों पर नाइन परसेंट, चौबीस जून के बाद हमारे दिन बच गए छः दिन, उन छः दिनों पर अट्ठारह परसेंट। तो इस तरीके से होगी ये नई इंटरेस्ट की कैलकुलेशन। बहुत ही मेजर चेंज ये किया गया है, रिलीफ दिया गया है टैक्स पेयर्स को। अब बात करेंगे उन टैक्स पेयर की जिनका टर्नओवर बिलो फाइव करोड़ है। तो जिनका टर्नओवर बिलो फाइव करोड़ है उनके लिए किस प्रकार से रहेगी इंटरेस्ट कैलकुलेशन। मार्च के लिए nil till third of July and nine percent thereafter till thirtieth September. तो मार्च के लिए आपकी जो है रहेगी तीन जुलाई तक रहेगा नील और उसके बाद जो है नौ परसेंट का रेट लगेगा तीस सितंबर तक। मान लीजिए आप बाईस जून को अपनी थ्री बी फाइल करते हैं तो कोई इंटरेस्ट नहीं है।
22 सितंबर को अगर आपने फाइल करी तो उसमें क्या चेंज किया गया है ये देखेंगे। The notification provides nil rate of interest till specified date and after the specified date lower rate of 9% would apply till 30th September and after 30th September 18% per annum shall be charged for further period of delay. तो इसमें भी यही चेंज किया गया है कि 30 सितंबर के बाद जितने भी दिन बचेंगे उन दिनों पर 18% का रेट रहेगा, यानी कि 18% ओरिजिनल डेट से काउंट नहीं होगा। 30 सितंबर के बाद मान लीजिए आपने 2 अक्टूबर को किया है तो उन दो दिनों पर 18% का लगेगा। किस तरीके से कैलकुलेशन होगी एक बार ये भी समझ लेते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसे मिस मत करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा बाकी लोगों के साथ भी। तो मान लीजिए कि आपने 22 सितंबर को अपनी थ्री बी फाइल की है, तो ऐसे केस में मार्च मंथ की अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो मार्च की नील है 3 जुलाई तक। तो 3 जुलाई तक आपका जो इंटरेस्ट है मार्च का वो नील है। तो जो इंटरेस्ट रहेगा आपका 3 जुलाई तक का नील है। उसके बाद यानी कि पहले बहत्तर दिन आपका जो इंटरेस्ट है वो नील है। मार्च से लेकर मार्च की अप्रैल, मई, जून, 3 जुलाई तक आपको काउंट कर लेना है। मार्च के लिए आपकी ड्यू डेट रहेगी जो है 22 अप्रैल अगर आपकी रहेगी तो आपको वहाँ से काउंट करना है। बहत्तर दिन तक आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा वो नील रहेगा। आपको वो काउंट कर लेना है पूरा ड्यू डेट से लेकर के 3 जुलाई तक के जो दिन बनते हैं वो बहत्तर दिन बनते हैं। बहत्तर दिन आपका इंटरेस्ट नील रहेगा। उसके बाद जब 3 जुलाई के बाद आपका जो रेट रहेगा वो रहेगा, आपको जो चेक करना है यानी कि देयर आफ्टर नाइन परसेंट रहेगा एटी वन डेज़ के लिए। आपको ड्यू डेट से कैलकुलेट करना है कि कितना टोटल आपका डिले हुआ है। ड्यू डेट से लेकर के 22 सितंबर तक मेरा डिले हुआ है एक सौ तिरपन दिन का, जिनमें से 3 जुलाई तक मेरा इंटरेस्ट नील है और उसके बाद बचे हुए दिनों के लिए इक्यासी दिनों के लिए जो रेट रहेगा वो रहेगा नाइन परसेंट। सिमिलरली 22 अक्टूबर को फाइल करूँगी तो ड्यू डेट के बाद 22 अक्टूबर तक मेरा डिले रहा 183 डेज़ का। 3 जुलाई तक यानी कि पहले बहत्तर दिन तक मेरे लिए नील है, 3 जुलाई तक नील है। ओरिजिनल ड्यू डेट से इंटरेस्ट काउंट नहीं किया जा रहा है। आप ये चीज़ आपको यहाँ पे देखनी है, ओरिजिनल ड्यू डेट से इंटरेस्ट काउंट नहीं किया जा रहा है। पहले बहत्तर दिन यानी कि 3 जुलाई तक मेरा जो इंटरेस्ट रहेगा ड्यू डेट से 3 जुलाई तक मेरा इंटरेस्ट नील है, बहत्तर दिन नील है। उसके बाद तीस सितंबर तक एटी नाइन डेज़ मेरे बनते हैं, नाइन परसेंट का रेट जो है लगेगा। और उसके बाद वन एटी में से जित एटी थ्री में से बच गए बाईस दिन, उन बाईस दिनों पर अठारह परसेंट का रेट लगेगा। ये चीज़ आपको समझनी है बहुत अच्छे से कि किस तरह से ये इंटरेस्ट की कैलकुलेशन की जा रही है। मार्च के लिए आपको अपनी थ्री बी की ड्यू डेट देखनी है। ड्यू डेट से लेकर के तीन जुलाई तक, यानी कि बहत्तर दिन कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। तीन जुलाई के बाद तीस सितंबर तक नौ परसेंट का इंटरेस्ट लिया जा रहा है और तीस सितंबर के बाद मान लीजिए आपने बाईस अक्टूबर को ये फ़ाइल की है तो ड्यू डेट से लेकर बाईस अक्टूबर तक मेरा डिले हो गया एक सौ तिरासी दिन का, जिसमें से ड्यू डेट से तीन जुलाई तीन जुलाई मेरी स्पेसिफाइड डेट थी, बहत्तर दिन के लिए कोई इंटरेस्ट नहीं है। उसके बाद बहत्तर दिन के बाद तीस सितंबर तक यानी कि एटी नाइन डेज़ मैं नौ परसेंट के रेट से इंटरेस्ट दूंगी और उसके बाद बचे हुए दिन जो बाईस दिन मेरे अक्टूबर के आ गए हैं, बाईस दिन जो मेरे अक्टूबर के बच गए हैं, उन पर मैं अट्ठारह परसेंट के रेट से इंटरेस्ट दूंगी। तो इस तरह से ये कैलकुलेशन की जा रही है। इस चीज़ को अगर आपको क्लियर नहीं हुई है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, थोड़ा और इजी वे में मैं आपको क्लियर कराने की कोशिश करूँगी। तो इस तरीके से अब आपकी इंटरेस्ट कैलकुलेशन रहेगी। अब जो ये अट्ठारह परसेंट का रेट है ये आपसे ओरिजिनल ड्यू डेट से नहीं लिया जाएगा। जो आपके पेंडिंग डेज़ बच गए हैं रिलीफ डेट के बाद, जो पेंडिंग डेज़ मान लीजिए तीस सितंबर तक आपको नौ परसेंट का रेट देना है, उसके बाद अगर आप फाइल करते हैं, मान लीजिए दो अक्टूबर तक आप फाइल कर रहे हैं तो दो दिन बच गए हैं, उन दो दिनों पर अट्ठारह परसेंट का रेट लगेगा। इस चीज़ को आपने क्लियर समझना है। स्पेसिफाइड डेट्स तक का बेनिफिट आपको दिया जा रहा है, ओरिजिनल ड्यू डेट से इंटरेस्ट आपसे नहीं लिया जा रहा है। तो ये थी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन जो आई है सी बी आई सी की तरफ से, जो अभी तक सभी कन्फ्यूजन्स थी वो हो गई है क्लियर। आई होप ये वीडियो आपके लिए है यूज़फुल। Thank you for watching.